ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है villagehealthguide. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं health care of the community वाले चैप्टर का अगला topic, that is villagehealthguide. याद रखिएगा, हमने हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम पूरा पढ़ लिया, उसको अलग से पढ़ना, उसके बाद उसके एक एक कंपोनेंट को हम अलग अलग पढ़ेंगे। तो सबसे पहला कंपोनेंट जो हम पढ़ते हैं ग्रास रूट लेवल वर्कर, जो कि विलेज में काम करता है, that is villagehealthguide. ठीक, तो भाई villagehealthguide जो होती हैं वो क्या होती हैं? वो ना ग्रास रूट लेवल वर्कर्स होते हैं villagehealthguide. अब ये ग्रास रूट लेवल वर्कर का मतलब क्या होता है, ये देखो हमने क्या उगा दी, हमने घास उगा दी, ये घास की हमने जड़ बना दी। ठीक है, आ, ये घास में आगे जाके फ्लावर्स भी उगाते हैं। ठीक है, तो ये हमने घास उगा दी। अब पूरी की पूरी जो घास है ना, उसके सबसे नीचे के लेवल पे क्या होती है, ग्रास रूट। समझ में आया? ऐसे ही जो हमारा villagehealthguide होता है वो हेल्थ केयर सिस्टम जो हमने पढ़ा था उसमें सबसे नीचे आता है villagehealthguide. फिर विलेज पे ही काम करने वाली आती है आशा, आशा के ऊपर आती है आंगनवाड़ी वर्कर जो कि आंगनवाड़ी सेंटर में होते हैं, उसके ऊपर आता है सब सेंटर, फिर हमने पढ़ा था primary health centre, community health centre, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल और उसके बाद मेडिकल कॉलेज। ठीक, तो ये हो गया हमारा पूरा का पूरा हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम। इसमें से जो ये villagehealthguide है ना, ये देखो सबसे नीचे आ रहा है villagehealthguide, जो कि ग्रास रूट लेवल वर्कर होता है, यानी कि सबसे नीचे। समझ गए? तो इसीलिए इसको ग्रास रूट लेवल वर्कर कहते हैं कि जमीन से जुड़ा होता है सबसे नीचे, यानी कि गांव के लेवल पे काम करता है villagehealthguide. तो ये ना गांव में घूम घूम के सारी अपनी ड्यूटीज पूरी करता है, इसलिए इसको ग्रास रूट लेवल वर्कर कहते हैं। अब जैसे कि हमने देखा पूरा का पूरा डायग्राम, ये ना फर्स्ट कांटेक्ट होता है कम्युनिटी और हेल्थ सिस्टम के बीच में। हमने देखा था ना कि भाई सबसे नीचे villagehealthguide था, उसके बाद आशा थी, उसके बाद आंगनवाड़ी वर्कर थी जो कि आंगनवाड़ी सेंटर में होती, फिर सब सेंटर, फिर पीएचसी, फिर सीएचसी, इसके ऊपर मेडिकल कॉलेज और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। तो ये पूरा का पूरा आपका हेल्थ सिस्टम है। तो हेल्थ कम्युनिटी जो है, यानी कि जो आम जनता है, सबसे पहली बार हेल्थ सिस्टम से रूबरू किससे कब होती है, villagehealthguide, या फिर कहना चाहिए ये जो विलेज हेल्थ वर्कर या ग्रास रूट लेवल वर्कर्स है ना, ये सबसे पहले एक कम्युनिटी को हेल्थ सिस्टम से मिलाते हैं, यानी कि ये फर्स्ट कॉन्टैक्ट होते हैं, या कहना चाहिए प्राइमरी लिंक होते हैं between health system and community. समझ गए?
अब भाई हमने ये तो देख लिया कि भाई ये ग्रास रूट लेवल वर्कर्स होते हैं, पहला कांटेक्ट होता है कम्युनिटी का हेल्थ सिस्टम से। उसके बाद कितने रखने हैं, कितनी पॉपुलेशन में, तो villagehealthguide है तो विलेज में यानी कि एक गांव में एक villagehealthguide रख दो। ज़्यादातर एक गांव जो होता है वो करीब हज़ार की पॉपुलेशन का होता है, इसलिए या तो एक गांव में या तो हज़ार की पॉपुलेशन में एक villagehealthguide आप रख दीजिए। अब ये जो villagehealthguide होती हैं ये ज़्यादातर वुमेन्स होती हैं, और ज़्यादातर मैंने कहा कि ज़्यादातर वुमेन होती हैं, मगर हाँ ये मेल भी हो सकती हैं, तो लेकिन ज़्यादातर वुमेन ही होती हैं। अब क्या-क्या प्री रिक्वेस्टीज होती हैं किसी को villagehealthguide अगर बनना है तो पहली चीज़ तो वो जो बंदी है वो उसी गांव की होनी चाहिए जिस गांव में उसको काम करना है। सेकंड चीज़ is at least sixth class तक पढ़ी हुई होनी चाहिए। अब ये याद कैसे करेंगे, क्योंकि ना आशा पढ़ोगे ना तो आशा टेंथ क्लास तक है और ये सिक्स्थ क्लास तक है, तो इसको याद कैसे करना है। मैंने क्या कहा, हमेशा कोरिलेट करके चीज़ों को याद करो। तो ये है सिक्स्थ क्लास में पढ़ी हुई, तो villagehealthguide का जी, फिर से बता रहा हूँ, villagehealthguide का जो जी है उसको देखो, ये गाइड से जो जी बना यही सिक्स बन रहा है, तो सिक्स्थ क्लास तक जी सिक्स, समझ गए। तो villagehealthguide जो है वो सिक्स्थ क्लास तक पढ़ी हुई होनी चाहिए। अब जिस कम्युनिटी में उसको काम करना है, जिस गांव में उसको काम करना है, उसमें सारे सेक्शंस में ये एक्सेप्टेबल होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक, आ, एक रिलीजन के या एक समाज के लोग उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, दूसरे समाज में वो एक्सेप्टेबल ही नहीं है, नहीं नहीं तुम हमारे घर में नहीं घुसोगे, नहीं हम तुमसे बात नहीं करेंगे, नहीं। ये ऐसी बंदी आपको चुनना है जो कि सारे सेक्शंस ऑफ द कम्युनिटी में एक्सेप्टेबल हो, सबसे अच्छा रिश्ता हो इसका, तो बट ऑब्वियसली सब इसकी बात सुनेंगे। अब इसका मेन काम क्या है, इसका मेन काम है बकर बिछाना। तो ना कम्युनिकेशन स्किल्स इसकी अच्छी होनी चाहिए। तो ये जो है ना, इसका मेन काम ही है बातें करना, बातें करना, लोगों को जानकारी देना, ये ये हेल्थ सर्विसेज है, जाओ इसका इस्तेमाल करो। तो कम्युनिकेशन स्किल्स ना बंदे की अच्छी होनी चाहिए। उसके अलावा एटलीस्ट दो से तीन घंटे इसके पास समय होना चाहिए कि दिन के दो से तीन घंटे ये कम्युनिटी वर्क को दे सके। ठीक, तो ये कुछ प्री रिक्वेस्टीज हैं कि villagehealthguide बनना है अगर, तो ये कुछ प्री रिक्वेस्टीज हैं। अब हमने चुन लिया भाई कि ये हमारी villagehealthguide बनेगी। फिर हम क्या करते हैं, फिर हम इसको ट्रेनिंग देते हैं एटलीस्ट तीन महीने की। जब ये ट्रेनिंग पूरी हो जाती है तो इसको एक किट देते हैं। ये इस किट में सिंपल मेडिसिन्स होती हैं, छोटी-मोटी दवाइयाँ होती हैं, पैरासीटामोल वगैरह होती हैं कि छोटी-मोटी माइनर एलिमेंट्स के लिए आप ये दवाई दे सकते हो। उसके अलावा वर्किंग मैनुअल होता है, इसमें सारी चीज़ें लिखी होती हैं कि कैसे कैसे आपको हेल्थ केयर सर्विसेज जितनी भी हैं उनके बारे में जानकारी देनी है लोगों को।
ठीक, तो ड्यूटीज़ क्या होती हैं villagehealthguide की? पहली चीज़ तो हमने जैसा देखा कि हमने इसको ट्रेन किया है तो सिंपल जो सर्दी खांसी बुखार है उसकी दवाइयाँ ये दे सकती है। उसके अलावा किसी को चोट वोट लग जाए तो फर्स्ट एड दे सकती है। और सबसे मेन काम जो है वो है इसका बकर बिछाना, दैट इज़ हेल्थ एजुकेशन. लोगों को जानकारियाँ देना, ये सही है ये गलत है, ये ये सर्विसेज सरकार दे रही है तो जाओ और उसका इस्तेमाल करो पीएचसी, सीएचसी और आंगनबाड़ी में जाके। ठीक, तो ये हो गई उसकी ड्यूटीज़। अब सबसे आखिरी में कि कौन आखिरी इंसान जो होता है, जिस किसका डिसीजन होता है कि हाँ भाई ये सारी चीज़ें तो इसमें हैं, ये सारी प्री रिक्वेस्ट ही हैं, ये हमारी villagehealthguide बनेगी। तो ये जो रिकमेंडेशन है ये आती है, वो जो विलेज है वो जिस भी पीएचसी के अंदर आता है उस पीएचसी में बैठा जो मेडिकल ऑफिसर होता है वो रिकमेंड करता है कि ये हमारी villagehealthguide बनेगी। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको villagehealthguide में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम में आपको villagehealthguide पे शॉर्ट नोट आ सकता है, तो ये बनना चाहिए। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में पहली चीज़ तो यही पूछी जाती है कि कितनी पॉपुलेशन में एक villagehealthguide, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके अलावा ये आपसे इनडायरेक्टली पूछ लिया जाता है, बताओ पहला कांटेक्ट कौन होता है हेल्थ सिस्टम और कम्युनिटी में, तो आपको जो ग्रास रूट लेवल वर्कर्स हैं ना उनके नाम लेने हैं, जिनमें से एक है villagehealthguide. उसके बाद villagehealthguide से वाइवा का क्वेश्चन है कि प्री रिक्वेस्ट ही बताओ क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। उसके बाद एक आखिरी क्वेश्चन कि कौन रिकमेंड करता है, तो भाई मेडिकल ऑफिसर रिकमेंड करता है। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू आपको ये आया था कि भाई कितनी पॉपुलेशन में एक villagehealthguide होना चाहिए, तो एटलीस्ट हज़ार के पॉपुलेशन में या एक गांव में। एक और एमसीक्यू आया था कि ज़्यादातर वुमेन होती हैं, ट्रू और फॉल्स, तो यस इट्स ट्रू, ज़्यादातर वुमेन ही होती हैं villagehealthguide. और आपको एमसीक्यू ये भी आ चुका है कि क्या-क्या प्री रिक्वेस्ट होती हैं, तो भाई उसी गांव की होनी चाहिए, सिक्स्थ क्लास तक पढ़ी हुई होनी चाहिए और एक्सेप्टेबल होनी चाहिए कम्युनिटी में। उसके बाद एक एमसीक्यू आपको यह आया हुआ है कि कितने समय तक ट्रेनिंग देते हैं, तो भाई आप villagehealthguide जो होती है उसको तीन महीने की ट्रेनिंग देते हैं। ये कैसे याद करेंगे, तो मैंने तो ऐसे याद किया था, तीन अल्फ़ाबेट यूज़ कर रहे हैं villagehealthguide, तो एक दो तीन, तो तीन महीने की ट्रेनिंग आप दोगे, मैंने ऐसे याद किया था। ठीक, उसके बाद कि भाई कौन इसको रिकमेंड करता है, तो मेडिकल ऑफिसर, ये तो इजी है। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको villagehealthguide में पता ही होनी चाहिए।